Friends, आज का वीडियो title registration पर बेस्ड है, जो कि नए राइटर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में जो बातें मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये निन्यानवे परसेंट न्यू राइटर्स को नहीं मालूम होंगे, पर ये एक बहुत ही ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है नए राइटर्स के लिए। अगर उन्हें नहीं मालूम होगा तो उन्हें बहुत ही ज़्यादा लॉस हो सकता है। तो जानने के लिए देखते रहिए इस वीडियो को पूरा लास्ट तक। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हाय Friends, मैं हूं आकाश रजक और आप देख रहे हैं R S films productions. Friends, हमारे चैनल पर film making से रिलेटेड और भी बहुत सारी videos अवेलेबल है, आप उन videos को भी देख करके अपनी नॉलेज को बढ़ा सकते हैं। और हमारे आने वाली videos को देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर ले, ताकि हमारी videos की सभी अपडेट्स आपको रेगुलर मिलती रहे। Friends, जब भी कोई नया राइटर एक नई स्टोरी लिखता है, एक नई script लिखता है, तो उसे वो एक अच्छा सा टाइटल देता है, यानी उसका एक नाम लिखता है उस स्टोरी का या उस script का एक नाम देता है। उसके बाद जब वो पूरी script कंप्लीट कर लेता है तो उसे ले जाता है script registration के लिए। तो फिल्म राइटर्स एसोसिएशन में जब वो script को रजिस्टर कराता है तो script तो रजिस्टर हो जाती है, अगर स्टोरी है तो स्टोरी भी रजिस्टर हो जाती है, पर जो टाइटल है वो रजिस्टर्ड नहीं होता है। Title registration writers association में नहीं होता है, title registration होता है प्रोड्यूसर्स एसोसिएशन में। तो ऐसे में जो नए राइटर्स है वो क्या करते हैं, वो जब भी रजिस्ट्रेशन कराने के बाद अपनी script को रजिस्टर जब वो करा लेते हैं, उसके बाद जब वो प्रोड्यूसर्स के पास जाते हैं अपनी फिल्म की स्टोरी को नरेट करने के लिए, तो वो उन्हें फिल्म का टाइटल भी बता देते हैं और फिल्म का टाइटल जो है ये भी चोरी हो जाता है कभी कभी। सपोज आपने एक बढ़िया सी script लिखी है और आपने एक अच्छा सा टाइटल दिया है उसे, जो एकदम यूनिक टाइटल है, तो हो सकता है कि आपकी फिल्म के टाइटल को भी कोई चोरी कर ले। इसीलिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप जब भी प्रोड्यूसर्स के पास अपनी स्टोरी को नरेट करें तो उन्हें अपनी फिल्म की टाइटल कभी ना बताएं, क्योंकि अगर आपने एक यूनिक टाइटल लिखा है और आपने अपने script का टाइटल उन्हें बता दिया तो हो सकता है वो उसे चोरी कर ले। अगर जेन्युइन पर्सन रहेंगे तो उसे चोरी नहीं करेंगे, पर किसके दिमाग में क्या चल सकता है ये कुछ कहा नहीं जा सकता है। अगर आपके script का कोई यूनिक टाइटल चोरी कर लेता है तो आपको इससे बहुत बड़ा लॉस है, क्योंकि बहुत सारे ऑडियंस ऐसे रहते हैं जो फिल्म को उसके टाइटल को भी देख करके जाते हैं। अगर टाइटल यूनिक लगता है तो भी कुछ ऑडियंस जो है वो थिएटर्स में पहुंचते हैं फिल्म को देखने के लिए। तो नए राइटर्स हमेशा सचेत रहे कि कभी भी वो जब नरेशन के लिए जाए प्रोड्यूसर्स के पास तो अपने script का टाइटल बिल्कुल ना बताए, बस आप उन्हें स्टोरी नरेट करें। हो सकता है कि प्रोड्यूसर आपको बोले कि इस स्टोरी का टाइटल आपने क्या रखा है, तो आप क्या करें, आप एक अलग से टाइटल सोच करके जाए, कोई नॉर्मल टाइटल सोच करके जाए और उन्हें आप वो बता दें।
अगर आपकी script को वो प्रोड्यूसर सेलेक्ट कर लेते हैं तभी उसके बाद आप उन्हें रियल टाइटल बताएं अपने script का।
तो याद रखें कि जब आप अपने script को रजिस्टर करवाने जाते हैं फिल्म राइटर एसोसिएशन में, तो वहाँ पर सिर्फ आपका script, स्टोरी, स्क्रीन प्ले यही सब रजिस्टर होता है। आपके फिल्म का, आपके script का टाइटल रजिस्ट्रेशन वहाँ पर नहीं होता है। title registration होता है प्रोड्यूसर्स एसोसिएशन में, जो कि प्रोड्यूसर ही करवाता है। तो Friends, उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको नॉलेजेबल लगा होगा और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। और अगर आपके मन में किसी भी तरह का कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। सो Friends, फिर मिलते हैं हम लोग एक नई वीडियो के साथ जो फिल्म मेकिंग से रिलेटेड होगी। तब तक के लिए बाय बाय।